Hello everyone, I am Anshu Agarwal और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आई एम इंदौर के बारे में एडमिशन प्रोसेस क्या है, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा। काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं पैटर्न को लेके, तो वो मैं आपको क्लैरिटी एक दे दूंगा तो आपको कोई डाउट नहीं आएगा, ठीक है। और एडमिशन प्रोसेस भी अच्छे से समझ लेना तो आपको समझ में आ जाएगा कि रिटन एग्जाम का क्या वेटेज है और उसकी कितनी इंपॉर्टेंस है, है ना। कई लोग इंपॉर्टेंस को समझ नहीं पाते, तो इस वीडियो को देखने के बाद आप वो भी समझ जाओगे। तो ध्यान से पूरा वीडियो अच्छे से देखना। और हाँ, कुछ खास बातें, जैसे कि आप लोगों में से कई लोगों को नहीं पता होगा कि हमारे चैनल पे मोनेटाइजेशन तक अब बंद है, तो बिना ऐड के आप कोई भी वीडियो अच्छे से देख सकते हो। तो आईपीएम के प्लेलिस्ट पे जाओ, पूरे टफ से टफ क्वेश्चन के इजी सॉल्यूशन देख लो अभी तक जितने भी ऑफिशियल पेपर है। प्लस अगर आपके पास टाइम हो तो CAT के भी देख लेना, ठीक है। टफ से टफ क्वेश्चन के बहुत ईजी सॉल्यूशन बताएं, है ना। तो आप किससे पढ़ रहे हो ये तो आपको जानते ही हो, है ना, ये सब देख लेना, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो पसंद आता हो तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। और एक चीज़ और, अगर आपको कोई सा भी डिमोटिवेशन हो, किसी भी टाइप का हल्का सा भी डिमोटिवेशन हो अपनी प्रिपरेशन को लेके, तो मैंने एक फ्री सर्विस चालू किया। आप हमारी वेबसाइट पे जाना W W W dot cat I P mat dot com, इसमें एक चैटिंग का ऑप्शन है। वहाँ पे अपना नाम, नेम, सिटी, अपने टेंथ ट्वेल्थ के परसेंटेज, और अगर ट्वेल्थ में हो तो सिर्फ टेंथ के परसेंट, और फिर आपका जो भी कंसर्न हो, आपके कौन से स्ट्रॉन्ग टॉपिक हैं, कौन से वीक टॉपिक हैं, आपको क्या गाइडेंस चाहिए, वो सब मैं आपको फ्री में बताऊंगा, है ना, कि आपको क्या करना चाहिए। फ्री में गाइडेंस दे दूंगा, है ना। तो किसी टॉपर से गाइडेंस लो, हर किसी से गाइडेंस मत ले लिया करो, ठीक है। उम्मीद इतनी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और हाँ, अभी भी वक्त है, अगर आप अपने अच्छी रैंक चाहते हो तो आप हमारा कोर्स अभी भी परचेस कर सकते हो हमारी website W W W dot cat I P mat dot com slash I P M twenty twenty four पर जाके, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है, सिंपल सा है। जो भी कैंडिडेट फर्स्ट अगस्त 2024 के बाद हुए हैं, ऑन और आफ्टर फर्स्ट अगस्त 2004, 2024 नहीं, सॉरी क्या बोल दिया मैंने, हाँ, तो जो भी candidate born on और आफ्टर फर्स्ट अगस्त 2004 है ना, वो एग्जाम दे सकते हैं। फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन रहेगा S C, S T, P W category candidates के लिए, ठीक है। मतलब उनकी डेट ऑफ बर्थ क्या हो सकती है, फर्स्ट अगस्त 1999, है ना, बॉर्न ऑन और आफ्टर फर्स्ट अगस्त 1999 किसके लिए, S C, S T, P W D category के लिए। और बाकी कैटेगरी के लिए फर्स्ट अगस्त 2004, ठीक है। ये कई लोगों का डाउट होता है। इस बार बहुत अच्छा मौका है कई लोगों के लिए। देखो, ड्यू टू कोविड है ना। इन लोगों ने अभी भी क्या कर रहे हैं, सिर्फ टेंथ और ट्वेल्थ का पास, पासिंग मार्क्स ही मांग रहे हैं। मैं गारंटी से बोल रहा हूँ अगले एक दो साल में ये मिनिमम परसेंटेज ले आएंगे यहाँ पे। तो जितने भी बच्चों के कम परसेंटेज हैं अभी आई I am Indore के लिए अच्छा मौका उनके पास, है ना। सिर्फ इन्होंने पास मांगा है, ठीक है। बाकी पॉइंट पढ़ लेना। अच्छा एक चीज़ ध्यान रखना, आई I am Rohtak जो होता है वो टॉप फाइव आपसे स्कोर मांगता है, टॉप फाइव सब्जेक्ट्स के, इसमें पूरे परसेंटेज लिखना, तो दोनों में कंफ्यूज मत होने, बार बार हर साल मैं बोलता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट एप्लीकेशन प्रोसीजर, फोर्टीन फेब से आप इनका फॉर्म भरना चालू कर सकते हो, ठीक है। और कब तक भर सकते हो, ट्वेंटी सिक्स्थ मार्च तक, ठीक है। नॉन रिफंडेबल रहेगा, four thousand one hundred thirty rupees इसकी फॉर्म फीस है, है ना। और two thousand sixty five rupees है एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए, है ना। अब ये लाइन ध्यान से पढ़ लेना। लास्ट ईयर भी मुझे याद आ रहा है किसी एक आध बच्चे ने मुझसे पूछा था कि मेरा स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट है कैटेगरी का, ऐसा कुछ समथिंग, एक साल हो गया इस बात को तो मुझे याद नहीं आ रहा। तो मेरा उसमें मानना है कि आप ऑफिशियल ही उनसे पूछो, है ना, जो भी ऑफिशियल अथॉरिटी है, हर किसी से पूछ के कुछ फर्जी मत करना, कुछ भी काम, सब ऑथेंटिक काम ही करना। तो candidate belonging to N C O B C, S C, S T, P W D category need to produce valid caste category certificate in support of their reservation category, and candidate belonging to economically weaker section need to produce valid document, है ना, asserting the eligibility of candidate to apply under EWS category, ठीक है। ये ध्यान से पढ़ लेना, और कुछ भी डाउट हो तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे या उनका जो ऑफिशियल ईमेल आईडी होगा उस पर जाके अभी से कंफर्म कर लो, क्योंकि अभी फॉर्म भरने में काफ़ी टाइम है। एंड मोमेंट पे सब हरकतें करोगे तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और बाद में इनमें ये भी लिखा था कि एक बार फॉर्म सबमिट हो गया आपका तो फिर आप कुछ चेंज नहीं कर सकते, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। इनकी वेबसाइट पे ऑफिशियल जाके पूरा एक एक पॉइंट अच्छे से पढ़ लेना। सिलेक्शन प्रोसेस है ना, वही एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, ठीक है। तो एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, ये, अ, सेंटर्स की सिटी दी हुई है। ट्वेंटी थर्ड मई को आपका एग्जाम होगा। कब होगा? ट्वेंटी थर्ड मई को। और एग्जाम टाइम क्या रहेगा? टू टू फोर, दो घंटे का एग्जाम होगा, ठीक। अब देखो हर क्वेश्चन के प्लस फोर मार्क्स रहेंगे, है ना। अच्छा, एमसीक्यू जो रहेंगे क्वेश्चन उसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत कर दिया है तो, और नेगेटिव मार्किंग होगी वन फोर्थ, मतलब माइनस वन। शॉर्ट आंसर में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। अब तीन सेक्शन है। नॉर्मली क्या होता है, पहले ये शॉर्ट आंसर पूछते हैं मैथ्स का, देन एमसीक्यू आता है, फिर वर्बल एबिलिटी आता है, है ना। तो क्वांट का शॉर्ट आंसर, क्वांट का एमसीक्यू, क्वांट और फिर वर्बल एबिलिटी, ये सीक्वेंस नॉर्मली रहता है, लेकिन चेंज भी हो सकता है, तो आप मेंटली प्रिपेयर रहना कि कौन सा पहले आएगा। लाइक अपन CAT की बात करें तो CAT में पहले वर्बल एबिलिटी आता है, फिर DI L R आता है, फिर क्वांट आता है, है ना।
IPMAT Indore की बात करें तो पहले क्वांट का शॉर्ट आंसर आता है, फिर क्वांट का एमसीक्यू आता है, फिर वर्बल एबिलिटी आता है। लेकिन हो सकता है कि ये शफल कर दें ऑर्डर, लेकिन उसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं कि अगर ऑर्डर शफल भी होगा तो सारे के सारे बच्चों के लिए सेम रहेगा। यानी अगर पहले वर्बल एबिलिटी आ रहा है तो जितने भी पच्चीस हजार बच्चे एग्जाम देने वाले हैं, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अप्रॉक्स, सबका पहला सेक्शन वर्बल एबिलिटी ही रहेगा। या अगर पहला सेक्शन क्वांट रहेगा तो सारे पच्चीस हजार बच्चों का पहला सेक्शन क्वांट ही रहेगा। तो ये मत सोचना कि हमारे साथ कुछ गड़बड़ हो गई। और यहाँ पे लिखा भी है, फिफ्थ पॉइंट अगर पढ़ो, है ना, this order will remain same for all the candidates, ये ऑर्डर सभी कैंडिडेट्स के लिए सेम रहेगा, ठीक है, ये मेन चीज थी। Then aptitude score का जो वेटेज रहेगा ना, है ना, ये ध्यान रखना, ओवरऑल 50% वेटेज क्वांट को दे रहे हैं, 50% उसको वर्बल एबिलिटी को, और ओवरऑल जो वेटेज रहेगा, है ना, अब देखो सेक्शनल कट ऑफ तो निकालना पड़ेगा आपको, यानी क्वांट में शॉर्ट आंसर का अलग से सेक्शनल कट ऑफ निकालना पड़ेगा, देन क्वांट में एमसीक्यू का अलग से आपको सेक्शनल कट ऑफ निकालना पड़ेगा, और वर्बल एबिलिटी का अलग से, ठीक है। बाद में अपन इससे रिलेटेड वीडियो और बना लेंगे कि कितने क्या क्वेश्चन करने चाहिए एंड सो ऑन, है ना। अब मेन चीज देखो, अब जो एप्टीट्यूड स्कोर रहेगा उसमें एक इसको ये लोग नाम दे देते हैं एटीएस, ठीक है, एप्टीट्यूड टेस्ट स्कोर। अब क्या होता है, आपके जो भी मार्क आएँगे एक्स वाई जेड मान लो कुछ भी, उसको ये लोग 65 में से कैलकुलेट कर लेंगे। जिसमें मैं एक आपको मैं मोटा मोटा बता रहा हूँ, उस मार्क्स को ये कितना में से कैलकुलेट कर लेंगे, 65 में से। तो मान लो आपका रिटर्न एग्जाम है वो 65 मार्क्स का हो गया, है ना, after your selection for PI, ठीक है। तो अब ओवरऑल मान लो 100 मार्क्स का एक एग्जाम होता है, तो उस 100 मार्क्स में ये लोग क्या करेंगे, 65 मार्क्स आपको दे देंगे एटीएस। एटीएस मतलब रिटर्न स्कोर में आपका जितना भी मार्क्स आए होंगे उसको 65 में से कैलकुलेट कर लेंगे, है ना, परसेंट इतना तो आप तो आते ही होगा, रेशियो ये सब, तो 65 वो हो गया। देन पर्सनल इंटरव्यू आपका 35 मार्क्स का होगा, तो 65 प्लस 35 क्या हो गया यहाँ पे 100। तो इस 100 में से अब आपकी रैंक और मेरिट लिस्ट बनेगी। पॉइंट समझ में आ गया? तो देखो 65% वेटेज आप ऐसा भी समझ सकते हो, 65% वेटेज आपका किसका है, रिटर्न एग्जाम का, तो बहुत ज़्यादा वेटेज है इसका, तो इस पर पूरी जान लगा दो अभी भी वक्त है। और हाँ, एक चीज़ तो मैं बताना ही भूल गया, हमने हमारी टेस्ट सीरीज भी लॉन्च कर दी है, ठीक है। तो आप हमारी वेबसाइट पे जाओ cat I P mat dot com, तो या तो इधर जाके पूरा कोर्स परचेस कर लो, या सिर्फ अगर टेस्ट सीरीज भी परचेस करनी हो, है ना, तो वेबसाइट पे इधर जाओ, फिर स्लैश I P M mock करके, I P M mock है या मॉक I P M करके, ठीक है, website cat I P mat dot com पे जाओ, उसमें IPMAT 2024 test series लिखा होगा, उस पर क्लिक कर लेना, आपको वहाँ पे पूरी डिटेल मिल जाएगी, वहाँ से जाके भी आप परचेस कर सकते हो, ठीक है।
अब देखो reservation 27% of the seats are reserve for other backward classes, candidate belonging to NCOBC, 15% है एससी के लिए, 7.5 एसटी के लिए and up to 10% EWS category के, 5% for person with benchmark disability PWDs के लिए, ठीक है। और टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है वो है 150। वो कहाँ लिखा है, ये सबसे आखिरी में लिखा है, है ना। टोटल सीट कितनी है, 150 सीट्स है, ठीक है। तो इंदौर में है 150 और रोहतक में है 165, ठीक है। तो ये सीट में आपका कंपटीशन है। तो उम्मीद है कि मेरी सारी बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी, है ना। और हाँ, अभी तक सुन रहे हो तो लाइक सब्सक्राइब की तो बनती है, नहीं? Thanks for watching this video.